अस्सलाम वालेकुम, welcome back CooKingWithFaiza में। क्या हाल है? उम्मीद करती हूँ जी सब ठीक ठाक होंगे। और आज हम बना रहे हैं जी Chinese soup, chicken Chinese soup हम बनाएंगे। और Chicken Chinese Soup के लिए हमें चाहिए एक पाव चिकन। और पानी आप इधर देख सकते हैं कितना हमें, जितना आपने सूप बनाना है उस हिसाब से थोड़ा सा पानी ऊपर ज़्यादा डाल लें, ठीक है, क्योंकि चिकन ने इसी पानी के अंदर गलना है, ठीक है। और ये एक पाव हमने चिकन ले लिया है, एक पाव चिकन हम डालेंगे इसके अंदर, पतीले के अंदर जो हमने पानी रखा हुआ था ये वाला, ठीक है, इसके अंदर हम चिकन डाल देंगे और साथ ही हम इसके नमक डेढ़ स्पून डाल देंगे। आप देख सकते हैं इधर ये डेढ़ स्पून हमने नमक डाल दिया। अब हम इसको चूल्हे के ऊपर रख दिया हमने। अब अच्छी तरह हम इसको उबाले दिलाएंगे। इतने उबाले दिलाने हैं कि चिकन कि चिकन अच्छी तरह गल जाए, ठीक है। इधर हम चिकन को चेक कर रहे हैं और चिकन अच्छी तरह गल गया, ठीक है। और चिकन को हम निकाल लेंगे एक बर्तन में निकाल के, और निकाल के हम इसके छोटे छोटे पीस कर लेंगे। करके फिर हम दोबारा इस चिकन में इसको डाल देंगे। इधर आप देखेंगे हम <clears throat> सारा चिकन निकाल रहे हैं। और इधर आप देख सकते हैं हम चेक कर रहे हैं जी चिकन अच्छी तरह गला होना चाहिए। अगर चिकन अच्छी तरह ना गले तो फिर स्मेल भी आती है सूप में से और जो है सूप पिया भी नहीं जाता। इधर हमने विनेगर डाला इसके अंदर फोर से फाइव स्पून, ठीक है, बार के अच्छी तरह हमने डाला। और इधर जी हम सोया सॉस इसके अंदर फाइव स्पून डालेंगे, ठीक है। और इधर हम जो चिकन निकाला हुआ था वो हमने ऐसे मैश करके फिर दोबारा अंदर डाल दिया इसके। और अच्छी तरह हमने इसको फिर बाले दिलाए, बहुत ज़्यादा बाले मैंने दिलाए कि चिकन इसके अंदर कच्चा पन ना रहे। और इधर हमने चिली सॉस जो है वो डाल दिया थ्री से फोर स्पून, ठीक है। और इसको हमने फिर अच्छी तरह हिलाया। इधर जी हमने चिकन को अच्छी तरह गलाना है दोबारा से। और इधर हमने चाइनीज़ नमक ये डाला, सिर्फ इतना सा हमने चाइनीज़ नमक इसके अंदर ऐड किया। तो फिर हम इसको अच्छी तरह चमचे से फिर हिलाएंगे। और साथ साथ हम जो है अब इधर अंडा भी होगा हमारे पास, दो हमने अंडे ले लिए थे इसके अंदर डालने के लिए, उनको हमने अच्छी तरह फेंट लिया था। फेंट के तो हमने इसके अंदर जो है अंडे डालने हैं। लेकिन जब हम लोगों ने अंडे डालने हैं ना इसके अंदर, तो एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो चमचा है ना वो साथ साथ हम लोगों ने हिलाना है। जैसे जैसे हम थोड़ा थोड़ा करके अंडा डालते जाएंगे वैसे ही हम चमचा हिलाते जाएंगे, ठीक है। चमचे को हम लोगों ने नहीं रोकना। ये देखिए मैंने ऊपर करके ऐसे थोड़ा सा डालूंगी, फिर अच्छी तरह हिला लूँगी, फिर थोड़ा सा डालूंगी।
इसी तरह हमने अंडे को थोड़े थोड़े वक्फे पे डालते जाना है, ठीक है। जब अंडा डाल लेंगे फिर इसको चार से पाँच मिनट हमने पकने के लिए रख देना है। अच्छी तरह अंडा भी जो है उसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। इधर आप देख सकते हैं। और फिर हमने इसके अंदर जो डालना है अभी देखते जाएं। और जी मेरे चैनल पे जितने न्यू आने वाले व्यूवर्स हैं, मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। और इधर जी अच्छी तरह हमने इसको पकाना है। और इधर जी हम इसके अंदर कॉर्नफ्लोर डाल रहे हैं, ठीक है। वो हमने लिया था एक डिब्बा छोटा, ठीक है। एक डिब्बा छोटा जो है वो फुल मेरा लगा है इसके अंदर। जी कहते हैं जी फोर स्पून डालो, फाइव स्पून डालो, उससे कोई नहीं ये बनता, सीधी बात है। और जी इधर हमने छोटा डिब्बा जो है इरफान वालों का ले लिया था, ठीक है, एक मीडियम साइज़ का, वो मेरा पूरा लगा है इसके अंदर, ठीक है। और इधर जी मैं ब्लैक मिर्चों का पाउडर डाल रही हूँ, ठीक है। तकरीबन मैंने डेढ़ स्पून के करीब डाला था। इसको इसके अंदर ही पकाऊंगी मैं अच्छी तरह। हो सके तो ब्लैक मिर्ची आप पहले डाल दीजिएगा, अंडा डालने से भी पहले डाल दीजिएगा, लेकिन मैंने इस टाइम पे डाली थी। और इसको हम अच्छी तरह पकाएं, अच्छी तरह इसको पकाएंगे, क्योंकि अगर आप अच्छी तरह नहीं इसको बनाएंगे, इधर इधर माशाल्लाह हमारा सूप रेडी है, लेकिन इसकी इधर पकाई थोड़ी सी करनी चाहिए। उसकी वजह यह है कि अगर ये हम इस चीज़ चीज़ों को डाल के तो फ़ौरन इसको उतार लेते हैं, फिर अंदर से कच्चेपन की जो स्मेल आएगी, ठीक है, अंडे की भी आएगी और जो हमने कॉर्नफ्लोर डाला है उसकी भी आएगी, ठीक है। और उधर जी मैं आपको थिकनेस चेक करवा रही थी, इधर आप देख सकते हैं हमने सब्ज़ मिर्चें धो ली हैं, उसके अंदर हमने फिनिगन डाल के हमने इसको पंद्रह से बीस मिनट रख देना है, ठीक है। पंद्रह से बीस मिनट बाद हमने जो सूप रेडी किया होगा उसको साथ उसके ऊपर मैंने सोया सॉस थोड़ा डाला, आपको जितने स्पाइसेस चाहिए उस हिसाब से डाल लें। फिर साथ मैंने चिली सॉस ऊपर डाला और जो इधर हमने फिनिगन के अंदर इसको भिगोया हुआ है सब्ज़ मिर्चों को, तो वो हम ऊपर डाल देंगे। और यकीन करें इतना मज़े का टेस्ट आया था। जिस इसको मेरी रेसिपी पसंद आई हो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। अपनी दुआ में हमें याद रखें और कल इंशाअल्लाह ताला नई वीडियो के साथ हम हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफिज़।